हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आज हम करेंगे the story of prepositions. Once there was a woman, her name was English grammar. एक बार की बात है, एक वुमेन थी यानी कि एक लेडी थी और उसका नाम था English grammar. She had many children, उसके बहुत सारे बच्चे थे। Her one child's name was Prepositions और उनमें से एक बच्चे का नाम prepositions था। ओके, क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रेपोजिशन टॉपिक अच्छे से समझ में नहीं आ रहा है, तो आज मैं prepositions की story जो मैंने खुद लिखी है ये आपको बताने जा रही हूँ, जिससे आपको ये शायद अच्छे से क्लियर हो जाए। One day Prepositions went to play outside but did not return home. एक दिन prepositions बाहर खेलने गई लेकिन घर वापस नहीं आई। Her mother started searching for her. उसकी मदर ने उसे ढूंढना शुरू कर दिया। तो उसके बाद क्या हुआ अभी हम देखते हैं। सोचिए उसके बाद क्या हुआ होगा। आपके मन में भी कुछ क्वेश्चंस आ रहे होंगे कि वो क्यों बाहर चली गई। तो अभी हम देखेंगे कि वो कहाँ गई थी। उससे पहले हम देखते हैं कि उसकी मदर ने क्या किया उसे ढूँढने के लिए। तो चलिए आगे बढ़ाते हैं story को। She called her friends. उसकी मदर ने उसके फ्रेंड्स को कॉल किया यानी कि फ़ोन किया। In was playing in the playground. उनमें से जो फ्रेंड था वो था इन और वो प्लेग्राउंड में खेल रहा था। With was playing with the ball. With जो था वो बॉल के साथ खेल रहा था। On was sitting on a bench. On जो था वो बेंच के ऊपर बैठा हुआ था। Under was sitting under a tree. Under एक ट्री के नीचे बैठा हुआ था। तो इन सभी ने बताया कि वो कहाँ कहाँ पर थे। तो अब हम देखते हैं कुछ और फ्रेंड्स क्या कर रहे थे। Near was standing near a bus stop. Near एक बस स्टॉप के पास खड़ा था। Behind was standing behind a hospital. Behind एक हॉस्पिटल के पीछे खड़ा हुआ था। Into was going into a cinema hall. Into जो था वो एक सिनेमा हॉल के अंदर जा रहा था। ओके, तो अब हम देखते हैं इसके बाद क्या हुआ। Prepositions was not with any of her friends. Prepositions जो थी वो अपने किसी भी फ्रेंड्स के साथ नहीं थी। Her mother started scolding her when she returned home. तो जब वो वापस घर चली गई तो उसकी मदर ने उसे डांटना शुरू कर दिया, क्योंकि ऐसा ही करना चाहिए था उसको। इतनी देर के बाद वो वापस आई, वो अपनी किसी भी फ्रेंड के साथ नहीं थी।
Preposition said, Don't scold me, Mama. Here is a birthday gift for you. Happy birthday. Her mother thanked her for the birthday gift and hugged her tightly. Preposition ने कहा, मुझे डांटो मत मम्मा, ये लो तुम्हारे लिए बर्थडे गिफ्ट, हैप्पी बर्थडे। और उसकी मदर ने उसे थैंक यू कहा और उसे टाइटली हग कर लिया। तो हमें पता चला एंड में कि वो कहाँ गई थी, अपनी मम्मी के लिए बर्थडे प्रेजेंट लेने गई थी, लेकिन उसे अपनी मदर को बता कर जाना चाहिए था। So I hope you have understood the topic of prepositions. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है then please subscribe to my channel. Thanks for watching, keep learning, see you in the next video. Please give me your comments also. Thank you.